स्वागत है साथियों। साइंस का जो प्रैक्टिस सेट है उसमें हम लोग फिजिक्स का आज पहला चैप्टर मापन से करेंगे। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन देखते हैं। चालक की वैद्युत प्रतिरोधकता की इकाई है farad, volt, ampere, ohm metre. Answer होगा ओम मीटर। दूसरा है प्रकाश वर्ष है। प्रकाश वर्ष क्या है? तो वह दूरी जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है, ये लगभग होता है nine point four six multiplied by ten to the power fifteen metre के। छः फीट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई नैनोमीटर में कैसे व्यक्त की जाएगी? तो छः फीट की अगर आपको मीटर से फीट में बदलना आता है तो एक मीटर बराबर होता है थ्री पॉइंट ज़ीरो फाइव। तो थ्री पॉइंट ज़ीरो फाइव जो है आपका होता है एक मीटर में फीट। तो अगर इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे छः से तो आपका लगभग एक सौ तिरासी आएगा। और आप जानते हैं कि जो नैनोमीटर होता है ten to the power minus five nine होता है। तो जब उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका सी विकल्प सही होगा, एक सौ तिरासी का मल्टीप्लाई होगा ten to the power seven nanometre. Next है, तेल का एक बैरल निम्न में से लगभग कितना होता है? तो तेल का एक बैरल होता है एक सौ उनसठ लीटर। एक माइक्रॉन बराबर है, एक माइक्रॉन कितना होता है? Ten to the power minus six. तो यहाँ आपका मिलीलीटर में होगा सी विकल्प एक बटे एक हज़ार मिलीलीटर। पास्कल इकाई है किसकी? तो पास्कल है दाब की इकाई। पार्सेक मात्रक है, पार्सेक दूरी का मात्रक है। पार्सेक में आपको पता होना चाहिए कि कितना प्रकाश वर्ष होता है एक पार्सेक में, तो थ्री पॉइंट टू सिक्स प्रकाश वर्ष होता है एक पार्सेक में। प्रकाश वर्ष इकाई है किसकी? दूरी की। जो प्रकाश एक साल में चाल तय करता है three point zero eight four multiplied by ten to power sixteen metre की, तो वही दूरी जो है प्रकाश वर्ष कहलाती है। एक पार्सेक तारों संबंधी दूरियाँ मापने का मात्रक बराबर है, किसके बराबर है? तो अभी बताया है three point two six light year. कार्य का मात्रक है, तो कार्य का मात्रक होगा जूल। यहाँ आपको भौतिक राशियों और इकाइयों को मिलाना है, तो एक तरफ भौतिक राशियाँ दूसरी तरफ इकाई, इनको देख लेते हैं। तो त्वरण का इसमें मात्रक होगा मीटर पर सेकंड स्क्वायर, बल का होगा न्यूटन, उसके बाद कृत कार्य का होगा जूल, तो कृत कार्य का हो गया जूल, आवेग का हो जाएगा न्यूटन सेकंड। तो आपका ये हो गया लगभग चार तीन एक दो, चार तीन एक दो आपका डी विकल्प सही हो जाएगा। शक्ति का मात्रक है, शक्ति का मात्रक होगा वाट। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो डेसिबल ध्वनि की प्रबलता की इकाई है, <clears throat> अश्वशक्ति शक्ति की इकाई है, समुद्री मील नौसंचालन में दूरी की इकाई है, जो सेल्सियस ऊष्मा की इकाई दिया है, एक्चुअली ये पैमाना है, तो ये वाला आपका गलत हो जाएगा, यानी कि डी विकल्प इसमें आपका सही हो जाएगा। एक हार्स पावर में कितने वाट होते हैं? तो सात सौ छियालीस वाट होते हैं।
एक किलोग्राम सेंटीमीटर एक किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर दाब समतुल्य है किसके? एक बार के। बी विकल्प इसका सही हो जाएगा, एक बार के। नेक्स्ट, इकाई और प्राचल यानी इकाइयों को यहाँ के कहाँ उनका उपयोग कहाँ होता है? तो वाट का प्रयोग जो है शक्ति के लिए होता है, वाट शक्ति का मात्रक है। नॉट जो है, नॉट का प्रयोग जो होता है समुद्री जहाज़ की गति के लिए होता है। नॉटिकल मील जो होता है वो नौसंचालन में प्रयुक्त होता है। और कैलोरी जो होता है वो ऊष्मा का होता है। चार तीन दो एक आपका विकल्प सही हो जाएगा, तो ये आपका सी विकल्प सही हो जाएगा। सूची एक को सूची दो के साथ यहाँ पर सुमेलित करना है। अब एक एक को मिलाना है मात्रा और इकाई को। तो उच्च वेग का मापन होता है मैक में, तरंगदैर्ध्य का होता है एंगस्ट्राम में, दाब का होता है पास्कल में, ऊर्जा का होता है जूल में। तो एक दो तीन चार सीधे सीधे ये पूरा, तो आपका सी विकल्प यहाँ पर सही हो जाएगा। एक पिकोग्राम बराबर होता है तो जो माइनस ट्वेल्व की घात होती है वो पिकोग्राम के बराबर होता है, ठीक है। ये जो माइनस फिफ्टीन का है ये आपका फेमटो हो गया, जो न्यूनतम इकाई हो गई फेमटो हो गई, उसके बाद एक्टो आती है। और ये जो माइनस नाइन दिया गया है तो ये आपका हो गया माइक्रो नैनो, और माइनस सिक्स जो है हो गया आपका माइक्रो हो गया। एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है तो एक किलोमीटर दूरी है एक हज़ार मीटर। बल का मात्रक है तो बल का मात्रक इसमें है न्यूटन। लंबाई की न्यूनतम इकाई है तो यहाँ पर जो femto ten to the power minus fifteen होता है तो वही फर्मी के नाम से है ten to the power minus fifteen. Wilhelm Roentgen ने आविष्कार किया था, तो विल्हेम रॉन्टजन ने किसका आविष्कार किया था? एक्सरे मशीन का। डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है ओजोन परत की मोटाई मापने में। <clears throat> निम्न में से कौन सुमेलित क्रम में है? तो आपको यहाँ पर सुमेलित लगाना है। रेडियम की खोज किसने की थी? तो रेडियम की खोज की थी मैडम क्यूरी ने। और पेनिसिलिन का तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, एक्सरे का डब्ल्यू के रॉन्टजन ने और चेचक का एडवर्ड जेनर ने। तो दो एक चार तीन, दो एक चार तीन ए विकल्प सही हो जाएगा। पायरोमीटर निम्नांकित के नापने में प्रयोग में लाया जाता है, तो उच्च तापमान के मापन में पायरोमीटर का प्रयोग होता है। पारिस्थितिक दबाव की इकाई क्या है? तो पारिस्थितिक दबाव की इकाई है बार। मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? तो मैनोमीटर गैसों का दाब मापन होता है। फिर से सुमेलित करना है। जूल को यहाँ मिलाएंगे कार्य से, तो जूल हो गया आपका कार्य से मैच कर गया। एम्पियर का हो जाएगा धारा, जो वाट है उसका मैच होगा सामर्थ्य से, वोल्ट जो है उससे मापन होता है विभवांतर, और जो कैलोरी है उसका मापन जो किसमें करता है, ऊष्मा का मापन करता है। तो आपका हो गया तीन एक दो चार पाँच, तीन एक दो चार पाँच, ए विकल्प आपका सही हो जाएगा। एम्पियर मापने की इकाई है, तो एम्पियर से क्या मापा जाता है? विद्युत धारा।
ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र है तो ध्वनि की तीव्रता इसमें किससे मापी जाएगी? ऑडियोमीटर से। मेगावाट बिजली मापने का इसमें जो क्रोनोमीटर दिया गया है, ये क्रोनोमीटर क्या होता है? तो क्रोनोमीटर जहाज़ों में सटीक समय मापने के लिए होता है। मेगावाट बिजली के नापने की इकाई जो है, तो मेगावाट दरअसल ज़्यादा बड़ी इकाई होती है, जब बिजली का उत्पादन होता है तो मेगावाट में होता है, तो इसलिए उत्पादित की जाती है। इसके बाद एक्स किरणों का आविष्कार किसने किया है? तो रदरफोर्ड, रॉन्टजन, मैक्सवेल, टोरिसेली, तो इसमें रॉन्टजन सही हो जाएगा। महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो जब महासागर में कोई वस्तु डूबी होती है तो इसमें सोनार का प्रयोग किया जाता है। जो बाकी उपकरण हैं इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। जो ऑडियोमीटर है वो तो पता चल गया कि आपका ध्वनि की तीव्रता मापने का है। जो गल्वेनोमीटर है, गल्वेनोमीटर से विभवांतर यानी कि धारा दिशा विद्युत का ये मापा जाता है। जिसमें सेक्सटेंट है तो ये नक्षत्रों ग्रहों के बीच में जो कोण होता है उसका मापन किया जाता है। कौन सा सुमेलित नहीं ये देखना है। एनिमोमीटर को यहाँ दिया गया है वायु की चाल, तो ये तो आपका सही है। आमीटर विद्युत धारा ये भी सही है। टैकियोमीटर दाबांतर दिया गया है, ये दाबांतर ना होकर के जो मोटर की घूर्णन गति होती है वही होगा। पायरोमीटर जो है वो उच्च ताप का मापन होता है, ये भी सही है। तो सुमेलित नहीं है आपका सी विकल्प सही हो गया। चंद्रा एक्सरे दूरबीन का नाम किस वैज्ञानिक के सम्मान में रखा गया है? तो सुब्रमण्यम चंद्रशेखर के नाम पर रखा गया है। वायुमंडल की अपेक्षित आर्द्रता किससे मापी जाती है? तो हाइग्रोमीटर से। जो हाइड्रोमीटर होता है इसमें, तो हाइड्रोमीटर आपका द्रव का अपेक्षित घनत्व से मापन होता है। पोटेंशियोमीटर से विभवांतर, लैक्टोमीटर से दूध की शुद्धता। सूर्य के किरणों की तीव्रता नापने के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग में लाया जाता है? तो इसमें जो एंटीनोमीटर लिखा है, एक्चुअली एक्टियोमीटर होता है, तो आपका डी विकल्प सही हो जाएगा, एक्टियोमीटर। हाइड्रोमीटर, हाइग्रोमीटर आपका बता ही चुका। हाइड्रोमीटर से बताया क्या? द्रव का अपेक्षित घनत्व। जो हाइग्रोमीटर है वायुमंडलीय आर्द्रता। स्पेक्ट्रोमीटर से स्पेक्ट्रम का की नाप की जाती है, जो आपका विकिरण का स्पेक्ट्रम होता है। वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए यंत्र प्रयोग लाया जाता है, तो वायुमंडलीय दाब का मापन किससे किया जाता है? बैरोमीटर। हाइग्रो हाइड्रोमीटर के बारे में बताई दिया, हाइग्रोमीटर। मैनोमीटर से गैसों का दाब का मापन करते हैं। सीस्मोग्राफ क्या रिकॉर्ड करता है? तो सीस्मोग्राफ भूकंप का मापन करता है। वायुमंडलीय दबाव मापा जाता है किससे? तो बैरोमीटर से। दूध का अपेक्षित घनत्व ज्ञात किया जाता है लैक्टोमीटर से। और फिर से यहाँ सुमेलित करने का क्वेश्चन आ गया है। स्टेथोस्कोप से मापन होता है, हृदय की ध्वनि सुनी जाती है इससे, तो स्टेथोस्कोप आपका ये डॉक्टर लगाए रहते हैं। स्फिग्मोमैनोमीटर से आपका बीपी चेक किया जाता है। कैरोटोमीटर से सोने की शुद्धता और लक्स मीटर से प्रकाश की तीव्रता मापन के लिए हो जाएगा। तो आपका सही विकल्प यहाँ पर सी विकल्प सही हो जाएगा, तीन चार दो एक। रक्तदाब नापने का यंत्र है तो स्फिग्मोमैनोमीटर से मापा जाता है।
प्रकाश की तीव्रता नापने के लिए जिस उपकरण का प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं लक्स मीटर। प्रकाश की तीव्रता, इसमें एनिमोमीटर गैसों का दाब, कैलोरीमीटर ऊष्माधारिता और अल्टीमीटर जो है वो ऊंचाई है। राडार उपयोग में आता है तो राडार उपयोग में रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में इसका उपयोग होता है। उपकरण है, यंत्र है, इनको फिर से यहाँ सुमेलित करना है। मापन की गई राशि किसमें मापा जाता है? तो आमीटर आपका हो गया, आमीटर से धारा हो जाएगा, हाइग्रोमीटर से सापेक्षिक आर्द्रता का मापन होगा, स्प्रिंग तुला का भार हो जाएगा और बैरोमीटर का हो जाएगा दाब। तो इसमें सही विकल्प आपका हो जाएगा तीन चार दो एक, तीन चार दो एक बी विकल्प। रिक्टर पैमाने का प्रयोग होता है तो रिक्टर पैमाने का प्रयोग किया जाता है भूकंपीय लहरों का आयाम नापने के लिए। कौन सा सुमेलित नहीं है? इसमें सेल्सियस का दिया गया है ताप, इसके बाद किलोवाट आवर, किलोवाट आवर का दिया है विद्युत, ये भी सही है। आर एच गुणक जो है रक्त का, वो भी सही है। रिक्टर पैमाना दिया है आर्द्रता, तो आर्द्रता का नहीं होता है, रिक्टर पैमाना सीस्मोग्राफ में मापन होता है, तो इसलिए आपका ये विकल्प गलत हो जाएगा, सुमेलित नहीं है। फिर से यहाँ सुमेलित करना है, भूकंप का कैसे होगा? सीस्मोग्राफ, ऊंचाई का होगा अल्टीमीटर, विद्युत धारा का होगा आमीटर और प्रतिरोध का हो जाएगा ओम। तो ये हो जाएगा दो तीन एक चार, दो तीन एक चार, इसमें कौन सा हो जाएगा? दो तीन एक चार पहला विकल्प ही सही हो जाएगा। वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा, तो आयतन बार द्रव्यमान ये बदल सकता है, घनत्व जो है वो नहीं बदलेगा, डी विकल्प सही हो जाएगा। तो पचास क्वेश्चन हमने इस तरीके से हल कर लिए, ऐसे ही लगभग डेढ़ सौ क्वेश्चन है, फटाफट हम लोग इसको हल कर लेंगे। सर सी वी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था, तो कब प्राप्त हुआ था? तो ये प्रकाश प्रकीर्णन के कार्य के लिए 1930 में प्राप्त हुआ था। 1920 में लगभग उन्होंने ये थियरी दी थी, 1930 में इसके लिए उन्हें नोबेल दिया गया था। कौन सा सुमेलित नहीं है देखना है, मैनोमीटर गैसों के दाब के लिए होता है, तो ये आपका सही है। कार्बोरेटर आंतरिक दहन इंजन का है, ये भी सही है। कार्डियोग्राफ जो है हृदय गति के लिए वो भी सही है। सीस्मोमीटर जो है ये भूकंप से संबंधित है, जो पृष्ठतल की वक्रता है ये स्फेरोमीटर से होता है, तो आपका ये वाला विकल्प जो है आपका उत्तर हो गया, सुमेलित नहीं है डी। क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? तो क्यूरी जो है रेडियो एक्टिव धर्मिता का। सही सुमेलित कीजिए, फैदोमीटर से समुद्र की गहराई, बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब, हाइग्रोमीटर से वायुमंडलीय आर्द्रता और अल्टीमीटर से ऊंचाई। तो आपका सही विकल्प हो जाएगा चार एक दो तीन, यानी कि बी विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? फिर से आइसोबार वायुदाब से संबंधित है, आइसोहाइट, आइसोबार का मतलब है समान दाब वाले स्थल वायुदाब, आइसोहाइट समान वर्षा वाले स्थल, आइसोहेलाइन जो है समान लवणता के लिए होता है, यहाँ बर्फ दिया गया है तो आपका यही गलत हो जाएगा। आइसोबार जो है समान गहराई का, ये भी सही है।
तो आपका इसमें आंसर आपको मिल गया सी। घर्षण एवं स्नेहक का अध्ययन कहलाता है ट्राइबोलॉजी, जिसमें क्रायोजेनिक्स दिया गया है, ये निम्न ताप के मापन के लिए होता है। सेलेनोलॉजी जो है चंद्रमा के अध्ययन के लिए होता है, चंद्रमा की कला है, चंद्रमा की गति है उनसे। हॉरोलॉजी जो है समय मापन का विज्ञान है। परमाणु ऊर्जा का जनक किस वैज्ञानिक को माना जाता है? होमी जहांगीर भाभा को माना जाता है। समय मापक विज्ञान है तो समय मापक विज्ञान है आपका हॉरोलॉजी। विज्ञान का क्षेत्र जो मानव एवं यंत्र के मध्य स्वचल एवं संचार का अध्ययन कहलाता है तो साइबरनेटिक्स इसमें कहलाता है। इसमें जो हाइड्रोपोनिक्स है तो ये जलीय कृषि है, जो क्रायोजेनिक्स है निम्न ताप का अध्ययन है, और डाइटेटिक्स जो है ये आहार शास्त्र का अध्ययन है। वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन प्रसिद्ध हैं तो किसके लिए प्रसिद्ध हैं? तो इनका प्रमुख कार्य है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए पहला। दूसरा विकल्प, भौतिकी की किस शाखा में अति सूक्ष्म कणों की चाल का अध्ययन किया जाता है? तो ये किया जाता है क्वांटम मैकेनिक्स में। <clears throat> क्यूसेक में क्या मापा जाता है? तो क्यूसेक कहा जाता है कितना जल का बहाव हो रहा है, तो जैसे पानी वगैरह छोड़ा जाता है बाँध से, तो क्यूसेक में जल का बहाव। कृत्रिम मौसम उत्पन्न कराने वाला कहलाता है, तो कृत्रिम मौसम उत्पन्न करता है साइट्रोटान। फिर से सुमेलित करने का क्वेश्चन है, क्यूसेक को मापा जाता है क्यूसेक प्रवाह की दर, यानी कि जो पानी का प्रवाह रहता है, तो ये आपका हो गया क्यूसेक। बाइट कंप्यूटर की मात्रा <coughs> मापक इकाई है। रिक्टर जो है ये आपके भूकंप की तीव्रता से संबंधित है और बार जो है वो दाब से संबंधित है। तो आपका इसमें सही विकल्प हो गया तीन चार दो एक, यानी कि बी विकल्प सही हो गया। स्टीफन हॉकिंस क्या है एक? तो वैज्ञानिक हैं। तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किसने भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान दोनों विषयों में अनुसंधान किया है? तो इसमें जो है ये उत्तर होगा आपका जगदीश चंद्र बोस हैं इसमें। देखिए जगदीश चंद्र बोस जो है भौतिकी, जीव विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, पुरातत्व, इन सभी में इन्होंने कार्य किया है। जो रेडियो विज्ञान है और क्रेस्कोग्राफ है उसकी खोज भी इन्होंने करी थी। वैज्ञानिक एस चंद्रशेखर को नोबेल पुरस्कार किस कार्य के लिए मिला था? तो इनको मिला था नक्षत्र भौतिकी के लिए इनको विज्ञान मिल दिया, मिल, मिला था। सही मिलान करें फिर से, यहाँ पर मिलाने के लिए आ गया है। एम्पियर है धारा से संबंधित, वाट है सामर्थ्य से संबंधित, वोल्ट है विभवांतर से संबंधित, कैलोरी है ऊष्मा से संबंधित, जूल है कार्य से संबंधित और ओम है प्रतिरोध से संबंधित। तो दो एक चार तीन पाँच छः, दो एक चार तीन पाँच छः आपका बी विकल्प सही हो जाएगा। एक न्यूटन का बल बराबर होता है, तो देखिए लगभग दस लाख डाइन होता है एक न्यूटन में, तो दस लाख में मतलब आपके कितने जीरो आ जाएंगे? यहाँ पर दस ही दिया हुआ है, तो यानी कि एक जीरो कम कर दीजिए तो दस के बाद पाँच जीरो होगा, यानी कि ten to the power five dyne होगा। बोलोमीटर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो बोलोमीटर का प्रयोग जो होता है वो तापमान के लिए किया जाता है, ये विकिरण ताप के लिए, ठीक है। तो ये आपका बोलोमीटर तापमान के लिए हो गया।
राडार का आविष्कार किया था तो राडार का आविष्कार किया था रॉबर्ट वॉटसन वाट ने, तो आपका डी विकल्प सही हो जाएगा। न्यूटन किलोग्राम, न्यूटन प्रति किलोग्राम मात्रक है, तो न्यूटन प्रति किलोग्राम जो मात्रक है ये आपका है त्वरण का। एक्चुअली न्यूटन जो त्वरण का मात्रक आपने पढ़ा होगा मीटर आ, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर पढ़ा होगा आपने, तो मीटर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर जो है वो इसी के बराबर होता है न्यूटन प्रति किलोग्राम के, ठीक है। इसमें जो बल का मात्रक दिया गया है तो बल का होगा न्यूटन और क्षमता का जो है वो जूल पर सेकेंड यानी कि वाट होगा और ऊर्जा का भी जूल होगा। एक प्रकाश वर्ष कितने मीटर के बराबर होता है? तो ये मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि एक जो एक क्वेश्चन शायद इसमें छूट गया। एक फर्मी मीटर बराबर होता है तो वो ten to the power minus fifteen metre के बराबर होता है। <clears throat> एक प्रकाश वर्ष कितने मीटर के बराबर होता है? तो nine point four six multiplied by ten to the power fifteen metre. बादलों की दिशा एवं गति को मापने वाला यंत्र कहलाता है नेफोस्कोप। इसमें जो एनिमोमीटर है वो वायु की गति और शक्ति का मापक होता है। जो रेन गेज है ये वर्षा मापक है। जो इसमें हाइग्रोमीटर है उसे जल का घनत्व मापा जाता है। कोणीय वेग की विमा क्या होती है? तो इसमें कोणीय वेग की विमा पूछा गया है, तो इसका मतलब इसमें कौन कौन सी मूल राशि नहीं होती। तो कोणीय वेग में न तो द्रव्यमान होता है न तो लंबाई होती है। जो कोणीय वेग होता है इसका फार्मूला होता है कोण बटा समय। तो कोण बटे समय में यानी कि समय है तो टी का जो है एक आपका माइनस बटे में है तो माइनस में हो जाएगा, यानी कि इसको टी माइनस वन भी लिखा जा सकता है, ऐसे भी लिखा जा सकता है। और एम एल का जीरो दिया गया है तो इसका मतलब आपका सी विकल्प ही सही हो जाएगा। अगर आपको ये बीमा वगैरह नहीं समझ में आती तो बताइएगा, इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा जिससे कि आपको ये बीमाएँ समझ में आ जाएँ। <coughs> अल्टीमीटर से क्या नापते हैं? तो अल्टीमीटर से मापते हैं ये दाब के आधार पर, जो वायुमंडलीय दाब होता है उसके आधार पर ऊंचाई मापता है। तो वायुयान वगैरह में इसका उपयोग किया जाता है, तो भूतल से ऊंचाई अल्टीमीटर। त्वरण की इकाई क्या होगी? तो त्वरण की इकाई जो होती है वो होगी मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इसमें जो मीटर पर सेकंड दिया गया है ये वेग का होगा। जो त्वरण का होता है वेग परिवर्तन बटे समय होता है, तो वेग परिवर्तन का ही हो गया मीटर पर सेकंड, और सेकंड तो इसको आप देखेंगे तो मीटर पर मीटर पर सेकंड अपॉन सेकंड होता है, तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर सीधे याद कर लें, तो हम लोग डेरिवेशन में भी नहीं जा रहे। एक उड़ते हुए चक्के की प्रति सेकंड घूर्णन किससे मापी जाती है? तो स्ट्रोबोस्कोप से मापी जाती है, जो इस तरीके से घूर्णन करती हुई। ऐसी प्रणाली जिसमें लंबाई के लिए मीटर, राशि के लिए किलोग्राम का, समय के लिए सेकंड का, ताप के लिए केल्विन का, विद्युत तरंग प्रवाह के लिए एम्पियर का, प्रकाश घनत्व के लिए कैंडिला का तथा पदार्थ की मात्रा के लिए मोल का उपयोग होता है, तो ये एसआई प्रणाली में होता है। इसको आपने सबसे पहले ही पढ़ रखा है। एनिमोमीटर का उपयोग किया जाता है तो पवन के वेग का मापन में। सूर्य का ताप मापा जाता है पायरोमीटर से। आवेग का मात्रक है न्यूटन सेकंड। आवेग का मात्रक कौन सा होगा? Newton second. किसने पहला स्वचालित वाहन ऑटोमोबाइल बनाया था? तो कार्ल बेंज ने बनाया था।
एक बार बराबर होता है तो एक बार होता है ten to the power five pascal. Actually अगर आपको याद हो तो लगभग एक लाख पास्कल के बराबर होता है। तो इसमें जो दिया जाएगा वो आपका ten to the power five pascal दिया जाएगा। टैकोमीटर वह उपकरण है जिसे मापा जाता है तो चाल घूर्णन गति में। निम्नलिखित में से असत्य को चुने, तो इसमें कौन सी गलत है? हर्ट फ्रीक्वेंसी मापन की इकाई है, सही है। केल्विन तापक्रम मापन की इकाई, ये भी सही है। बेल जो है, जो वातावरणीय दबाव मापन की इकाई है, तो ये बेल जो है ये डेसिबल वाला बेल है ना, तो बेल जो है ये ध्वनि तीव्रता का मापन का है, तो ये वाला आपका गलत हो जाएगा। वातावरणीय दबाव तो जो है आपके बैरोमीटर से मापा जाता है बार में। ओम विद्युत प्रतिरोध का मापन की इकाई है, तो ये वाला सही है, यानी कि सी विकल्प इसमें सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी वेक्टर राशि है? वेक्टर का मतलब सदिश होता है, तो इसमें बल जो है आपकी सदिश है, बाकी जो चाल ऊर्जा तापमान है ये अदिश है। ल्यूमेन एकक है ज्योति फ्लक्स का। सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया था? तो सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किया था जेड जॉनसन ने। परमाणु घड़ी निम्नलिखित में से किसके संक्रमण पर आधारित होती है? तो ये सीजियम 133 पर होती है, सीजियम 133 पर। जूल निम्नलिखित की इकाई है, जूल किसकी इकाई है? तो जूल कार्य की होती है, ऊर्जा की और ऊष्मा की, तीनों की होती है। तो यहाँ पर आपका क्या दिया हुआ है? ऊर्जा दिया गया है, तो उत्तर सही हो जाएगा। अश्वशक्ति किसका एकक है? तो अश्वशक्ति शक्ति का एकक है। एक्सरे का शोधक था कौन, खोज किया था एक्सरे का? तो रॉन्टजन। निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है? फिर से वेक्टर पूछा गया है, तो इसमें जो संवेग है वो आपकी सदिश है, बाकी तापमान ऊर्जा दाब जो है वो अदिश है। एंगस्ट्रॉम क्या मापता है? तो एंगस्ट्रॉम से मापा जाता है वेवलेंथ, तरंग दैर्ध्य। आइए फिर से यहाँ सम्मिलित करने के लिए क्वेश्चन आ गया है। दिए गए भौतिक राशियों को मिलाना है भौतिक राशि और मात्रक से। तो त्वरण का हो जाएगा मीटर पर सेकंड स्क्वायर, बल का हो जाएगा न्यूटन, किया गया कार्य हो जाएगा जूल और तापमान का हो जाएगा फ़ारेनहाइट, यानी कि आपका सही विकल्प हो जाएगा चार तीन दो एक, सी विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से नॉट का उपयोग किसमें किया जाता है? तो नॉट का उपयोग गति के लिए, जो आपके जाते हैं पानी के जहाज़, उनका प्रयोग किसमें किया जाता है? नॉट में, तो गति के लिए। अल्बर्ट आइंस्टीन क्या थे? तो भौतिक शास्त्री थे। अदिश राशि कौन सी है? अब यहाँ पर अदिश पूछा गया है तो ऊर्जा जो है वो अदिश राशि है, बल आघूर्ण संवेग जो है ये का सदिश हो गया। निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है? वेक्टर पूछा गया है, तो इसमें त्वरण जो है आपका सदिश राशि हो गया, तो द्रव्यमान समय घनत्व है वो आपका अदिश राशि हो गया। सदिश राशि कौन सी है पूछा है, तो कोणीय संवेग जो है वो सदिश है, दाब धारा शक्ति जो है वो अदिश राशि है। जहाज़ों में समय मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण होता है, तो जहाज़ों में समय मापन होता है वो क्रोनोमीटर से होता है। इसमें जो सोनोमीटर दिया गया है, एक्चुअली ये आपका जो टेंशन होता है या फ्रीक्वेंसी, ये वाइब्रेशन की फ्रीक्वेंसी डेंसिटी टेंशन मापता है ये सोनोमीटर, जो कंपन होता है उसका। और जो गल्वेनोमीटर है ये परिपथ में धारा की दिशा विभवांतर को मापता है, और जो बोलोमीटर है ये ऊष्मीय विकिरण को मापता है। तो आपका तीनों विकल्प भी अगर पूछा जाए तो आपको ये पता होना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सी कोणीय वेग की सही इकाई है? तो कोणीय वेग का अगर सही इकाई देखें तो कोण बटे समय होता है, तो कोण बटे समय का मतलब हो गया कोण का रेडियन हो गया और समय से सेकंड यानी कि रेडियन पर सेकंड। तो इसका सही जो उत्तर होगा वो डी होगा, रेडियन पर सेकंड। इसकी बीमा टी माइनस वन भी हो सकती है। जैसे माइक्रोन दिया गया है, माइक्रोमीटर कितने का होता है? तो ten to the power minus six होता है। ये आपका पहला विकल्प सही हो जाएगा। बहुत छोटे समय के मापन के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो एटॉमिक वॉच का, एटॉमिक घड़ी का। एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? तो एक माइक्रोन बराबर होता है ten to power minus six के, यानी कि zero point zero zero one millimetre के। टीवी का आविष्कार किसने किया था? जे एल बेयर्ड ने। वायरलेस का आविष्कार किसने किया था? तो मार्कोनी ने। आविष्कारों से मिलान कराना है। जी मार्कोनी का हो जाएगा रेडियो, ग्राहम बेल का हो जाएगा फ़ोन, जो टेलीफोन है, ग्रामोफोन का हो जाएगा थॉमस अल्वा एडिसन और इनका बल्ब भी था, टेलीविज़न का हो जाएगा जे एल बेयर्ड। तो इसमें जो दो तीन चार एक है यानी कि डी विकल्प सही हो जाएगा। विभवांतर मापने के लिए प्रयुक्त युक्त क्यों जाना जा सकता है? तो विभवांतर किससे मापा जाता है? वोल्ट मापी से मापा जाता है। जिसमें अमीटर है वो विद्युत धारा से, गैल्वेनोमीटर आपका विभवांतर के लिए प्रयुक्त होता है। अदिश एक प्रमात्रा है जिसमें परिमाण होता है लेकिन क्या नहीं होता है, तो अदिश में दिशा नहीं होता है, तभी तो उसका नाम अदिश हो गया। तो ये तो अपने आप में इतना उत्तर है। जड़त्व आघूर्ण मात्रक है, तो जड़त्व आघूर्ण मात्रक है किलोग्राम मीटर स्क्वायर का। तापमान का एसआई मात्रक है, तो तापमान का एसआई मात्रक हो जाएगा केल्विन। इसमें जो जूल है वो कार्य का मात्रक है, वाट है शक्ति का, और कैलोरी जो है वो ऊर्जा का मात्रक है। यंग प्रत्यास्थता गुणांक का एसआई मात्रक है newton per metre second, newton per metre square. कौन सी अविमीय राशि है? तो विकृति जो है वो अविमीय राशि है। महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज संबंधित थे, तो आर्किमिडीज किससे संबंधित थे? ग्रीस से संबंधित थे, जो प्लवन का उन्होंने सिद्धांत दिया था, ग्रीसी यूनान से। गैलीलियो कौन थे? तो गैलीलियो एक खगोलज्ञ थे। गैलीलियो ने ही बताया कि जो है ये अपनी दूरबीन बनाई और उससे सिद्ध किया कि पृथ्वी और अन्य ग्रह जो हैं वो सूर्य के चक्कर काटते हैं। हालांकि उनके लिए, इसके लिए उन्हें सजा भी भुगतनी पड़ी। क्रोनोलॉजी किसका अध्ययन है? तो क्रोनोलॉजी है समय की अवधि का। त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र कौन सा होता है? A is equal to V minus U upon two. Actually इसका जो फार्मूला होता है वेग में परिवर्तन बटे समय होता है, तो वेग जो वी है ये अंतिम वेग है, जो यू है वो प्रारंभिक वेग है, तो दोनों को माइनस कर देंगे तो वेग में परिवर्तन निकल आएगा और टी समय से है, तो आपका सही विकल्प ए हो जाएगा।
टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो टेलीफोन का अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया था। इसमें थॉमस एल्वा एडिसन जो है वो ग्रामोफोन और बल्ब का इन्होंने आविष्कार किया था, जो गैलीलियो उन्होंने दूरबीन बनाया था और जी मार्कोनी का रेडियो आविष्कार के लिए फेमस है। नोबेल पुरस्कार जो अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर शुरू हुए तो उन्होंने किसकी खोज की थी? जो अभी नोबेल अवार्ड मिलते हैं तो उन्होंने डायनामाइट की खोज की थी। इसमें जो अलग अलग है, जैसे हवाई जहाज़ तो राइट बंधु ने आरविल और विल्बर राइट ने किया था खोज। जो टेलीफोन है तो इनका आपने देखा ही ग्राहम बेल ने, और सेफ्टी लैम्प की खोज जो है सर हम्फ्री डेवी ने किया था। थियोडोलाइट यंत्र किससे क्या मापा जाता है? तो थियोडोलाइट से ऊंचाई मापने के लिए कोण के जरिए प्रयोग किया था, लंबवत कोण। सूर्य की किरणों की तीव्रता एक्टियोमीटर से बताया था, और द्रवों की श्यानता जो है विस्कोसिटी वो विस्कोमीटर से किया जाता है, और भूकंप की तीव्रता सिस्मोग्राफ से। ब्लैक होल सिद्धांत की खोज किसके द्वारा की गई? तो एस चंद्रशेखर, इन्होंने चंद्रशेखर सीमा का प्रतिपादन किया था कि व्हाइट ड्वार्फ की जो सीमा होगी 1.44 से अधिक नहीं हो सकती है। किसी वस्तु की त्रिमितीय छवियाँ जो मतलब थ्री डी रिकॉर्ड पुनरुत्पादित करने की तकनीकी को कहा जाता है तो होलोग्राफी। आप बुक वगैरह पे देखते होंगे होलोग्राम का स्टिकर चिपका रहता होगा। अल्बर्ट आइंस्टीन ने कार्पस्कुलर थ्योरी का प्रयोग का प्रयोग क्या बताने के लिए किया था? तो एक्चुअली उन्होंने थियरी ऑफ रिलेटिविटी को बताने के लिए इसका प्रयोग किया था। बाकी दूसरा जो इनका है वो द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण है, वो is equal to M C square जो है ये आपका ये दिया था, तो आपका यहाँ सही उत्तर हो जाएगा वो जो कार्परकुलस कार्पस्कुलर जो थियरी थी वो उनकी थियरी ऑफ रिलेटिविटी सापेक्षता के सिद्धांत के लिए इन्होंने प्रयोग किया था उसका। श्यानता की ईसाई इकाई है, तो श्यानता का मतलब है विस्कोसिटी, श्यानता का मतलब विस्कोसिटी, तो इसकी इकाई है एसआई, वो इसमें दिया गया है पास्कल सेकेंड जो है एसआई मात्रक होता है। जो इसमें पॉइज दिया गया है वो सीजीएस होता है, और इसका जो सही उत्तर होना चाहिए वो होना चाहिए आपका पॉइज ही दिया गया है, तो ठीक है देख लेते हैं। वैसे जो इसका एसआई यूनिट होता है वो पास्कल सेकंड होता है, और यहाँ पर पास्कल सेकंड कोई दिख नहीं रहा है। जो पॉइज होता है सीजीएस में निकलता है, उसका व्युत्पन्न मात्रा निकलता है न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर। तो चलिए हम पॉइज को सही इसका उत्तर मान लेते हैं। केरोसिन मिट्टी के तेल का अपेक्षित घनत्व की इकाई है, तो केरोसिन का जो घनत्व होता है 0.81 होता है, तो इसको अगर मल्टीप्लाई 1000 से करें तो लगभग 810 किलोग्राम पर मीटर क्यूब होगा, तो किलोग्राम पर मीटर क्यूब जो है आपका बी विकल्प सही हो जाएगा। गणना में सहायक गणितीय साधन के रूप में लघुगणक की संकल्पना निम्नलिखित में से किसने की थी? तो जॉन नेपियर ने की थी। पानी के अंदर ध्वनि सुनने का यंत्र कहलाता है, तो पानी के अंदर हाइड्रोफोन के जरिए सुना जा सकता है। वह थर्मामीटर जो 2000 डिग्री सेंटीग्रेड मापने हेतु उपयुक्त हो, तो इसमें कई विकल्प हैं। देखिए इसमें जो आपका है, अगर माइनस दो सौ डिग्री से कम में जाना है तो हीलियम गैस का होगा, उससे ऊपर का हाइड्रोजन और उससे उच्च ताप के लिए नाइट्रोजन, लेकिन 1500 डिग्री सेंटीग्रेड तक का मापन हो सकता है। और यहाँ 2000 से ज़्यादा की बात हो रही है, तो इसके लिए जो है आपका पूर्ण विकिरण पायरोमीटर का उपयोग किया जाएगा। जो पूर्ण विकिरण पायरोमीटर होता है एक्चुअली ये जो है स्टीफन के नियम पर आधारित है और ये 800 से लगभग 3000 डिग्री सेंटीग्रेड तक का तापमान का मापन कर सकता है। माप की कौन सी इकाई है जो 0.39 से गुणा करने पर इंच प्राप्त होता है? तो एक सेंटीमीटर बराबर 0.39 इंच ही होता है, तो सेंटीमीटर से इसको करेंगे तो ये बी से आपका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित एसआई यूनिटों में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो कार्य का जूल ये सही है, बल जो न्यूटन है ये भी सही है, द्रव्यमान किलोग्राम ये भी सही है। दाब जो है एक्चुअली एसआई यूनिट में पूछा है, दाब का डाइन है तो सही, लेकिन ये सीजीएस में होता है, एसआई में नहीं होता है। एसआई में आपका पास्कल होता है, ठीक है। तो ये आपका डी विकल्प यहाँ सही उत्तर हो जाएगा, सुमेलित नहीं है। एक नैनोमीटर होता है ten to power minus nine होता है, तो ये आपका डी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। तीन के गुणक में होता है, जो ये दिया गया है माइक्रो का दिया गया है। निम्नलिखित युक्तियों में से किसके द्वारा भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है? तो सीस्मोग्राफ के द्वारा किया जाता है। स्टेथोस्कोप से आपको पता है कि हृदय स्पंदन के होता था। पायर पायर हेलियोमीटर का प्रयोग निम्न से किसको नापने के लिए किया जाता है? तो पायर हेलियोमीटर का सोलर रेडिएशन मापने के लिए किया जाता है। फिर यहाँ देखना है कौन सा सुमेलित नहीं है। ओडोमीटर से वाहन के पहियों द्वारा तय की गई दूरी मापने का यंत्र ये आपकी गाड़ी में लगा होता है। ओंडोमीटर से विद्युत चुम्बकीय तरंगों का आवृत्ति मापने का यंत्र ये भी सही है। ऑडियोमीटर जो है वो ध्वनि तीव्रता का मापक यंत्र ये भी सही है। जो अमीटर विद्युत शक्ति का मापक यंत्र है ये विद्युत धारा के लिए होता है। तो आपका यही वाला गलत हो गया, यानी कि डी विकल्प आपका सुमेलित नहीं है। फैदोमीटर का उपयोग किसे नापने में किया जाता है? समुद्र की गहराई। दूध के घनत्व को किसके द्वारा मापा जाता है? लैक्टोमीटर। जो जूल ऊर्जा से उसी तरह संबंधित है जैसे पास्कल संबंधित है। तो जूल जो है ऊर्जा का मात्रक है, तो पास्कल किसका है? दबाव का, दाब का मात्रक है। वायु की गति निम्नलिखित में से किसके द्वारा मापी जाती है? तो वायु की गति एनिमोमीटर से मापी जाती है। बैरोमीटर जो है दाब का है, हाइड्रोमीटर जो है जो तरल का रिलेटिव डेंसिटी होती है उसका, विंडमेन वायु की दिशा के लिए होता है। आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो किसके लिए? प्रकाश के वैद्युत प्रभाव के लिए। एक नैनोमीटर बराबर होता है ten to the power minus nine metre के। निम्नलिखित तापमापियों में से किसे पायरोमीटर कहा जाता है? तो विकिरण तापमापी को पायरोमीटर कहा जाता है। ऊष्मा की इकाई निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है? तो ऊष्मा की इकाई में जो आपका सेंटीग्रेड है वो नहीं है, क्योंकि एक मापक है, पैमाना है। इसमें जो है ये जो कैलोरी, अर्ग और जूल, ये तीनों ऊष्मा की इकाइयाँ हैं। निम्नलिखित में से तो आपका विकल्प यहाँ पर ये हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसका आविष्कार विल्हेम रॉन्टजन ने किया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रॉन्टजन ने किया था, एक्सरे मशीन का आविष्कार किया था। तो ये आपका बी विकल्प सही हो जाएगा। तो इस तरीके से 146 क्वेश्चन, लगभग 150 क्वेश्चन हम लोगों ने मापन से कर लिए और उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत अच्छे से याद आ गया होगा। अगर एक दो बार इसको आप देख लेंगे तो आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। इसी तरीके से हम लोग अगला चैप्टर जो है वो यांत्रिकी से करेंगे और उसमें भी काफ़ी क्वेश्चन है, ऐसे ही उसको हम लोग लगभग अलग-अलग विकल्पों पे चर्चा करेंगे। पसंद आया तो वीडियो लाइक करिएगा। मिलते हैं अपने अगले प्रैक्टिस सेट के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।